जय हिंद। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग गोरखपुर विश्वविद्यालय से संबंधित दो बहुत ही महत्वपूर्ण नोटिस को देखेंगे जो कि काफ़ी इम्पोर्टेंट हैं। तो वीडियो में शुरू से अंत तक ज़रूर बने रहें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और सबसे जो पहली नोटिस है वह आपके टाइम टेबल से संबंधित है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जो आपका एग्ज़ाम है वह पंद्रह से बीस मई तक जा सकता है, यानी कि पंद्रह से या फिर बीस से स्टार्ट हो सकता है। इसके पहले जो आपकी प्रस्तावित डेट थी वह दस थी, फिर मैंने आपको बताया था कि यह आगे बढ़ेगा और यह पंद्रह कर दिया गया था। फिर भी मैंने आपको बताया था कि यह जो पंद्रह प्रस्तावित डेट है यह और आगे जा सकती है, क्योंकि बहुत सारे छात्रों ने अपना पंजीकरण नहीं कराया था। तो आप सभी लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि बीस मई इस डेट को कर दिया गया है और अब आपके जो एग्ज़ाम हैं वह बीस मई से होंगे और साथ ही साथ इसका टाइम टेबल भी जारी कर दिया गया है, यानी कि अब यह जो है आपका कंफर्म डेट हो चुका है, अब यह प्रस्तावित डेट नहीं है। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि बीस तारीख से जो है आपका एग्ज़ाम शुरू हो चुका है, मतलब होगा। आप लोग यहाँ पर पूरी नोटिस देख सकते हैं कि यह बेसिकली जो नोटिस है यह आपके जो स्नातक यानी यूजी और पीजी के जो सेकेंड सेमेस्टर और फोर्थ सेमेस्टर के विद्यार्थी हैं उनका टाइम टेबल है। साथ ही साथ अगर आप लोग बैक पेपर का फॉर्म डाले हैं सेकेंड सेमेस्टर या फिर फोर्थ सेमेस्टर में, वह भी उनका भी जो टाइम टेबल है इसी में दिया गया है और जो रेगुलर वाले छात्र हैं उनका भी टाइम टेबल इसी में दिया गया है। ठीक है, आप लोग यहाँ पर टाइम टेबल पूरा देख सकते हैं कि मॉर्निंग वाला जो एग्ज़ाम होगा नौ से ग्यारह होगा, आफ्टरनून वाला बारह से दो होगा और इवनिंग वाला जो है तीन बजे से पाँच बजे तक होगा। यह पूरा टाइम टेबल आप लोग गोरखपुर विश्वविद्यालय के ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर आप चाहें तो इंस्टाग्राम पर जाके वहाँ से टाइम टेबल अपना देख सकते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं दूसरी नोटिस की कि दूसरी नोटिस क्या है। तो आप सभी लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि दूसरी एक और इम्पोर्टेंट नोटिस है जो कि आपके जूलॉजी डिपार्टमेंट से संबंधित है। इसमें बताया गया है कि जो आपका प्राणी विज्ञान यानी कि जूलॉजी में एमएससी द्वितीय सेमेस्टर का जो प्रैक्टिकल एग्ज़ाम है वह आपका बाईस पाँच दो हज़ार तेईस को नौ बजे से प्रारंभ होगा। और आप लोग यहाँ पर जो देख सकते हैं इसका टाइम टेबल भी यहाँ पर नीचे दिया गया है कि कितने रोल नंबर वाले यहाँ पर एम कॉम के लिए दिया गया है कि कितने रोल नंबर वाले कब किस दिन जाएंगे। ठीक है, जो ऊपर जो नोटिस था यह बेसिकली जूलॉजी वालों के लिए था, जो एमएससी जूलॉजी वाले छात्र हैं उनका प्रैक्टिकल एग्जाम नौ बजे से होगा बाईस तारीख को, और आप सभी लोगों को वहाँ पर नौ बजे उपस्थित, नौ बजे से पहले उपस्थित हो जाना है। साथ ही साथ जो अगला इसी नोटिस में एक और नोटिस लगाया गया है कि जो एम कॉम सेकेंड ईयर के छात्र हैं, ठीक है, उनका व्यक्तिगत छात्र और साथ ही साथ मौखिक जो परीक्षा है व्यक्तिगत छात्रों की यानी कि रेगुलर वाले छात्रों की, उनका जो परीक्षा है वाणिज्य विभाग में दिनांक चौबीस, पच्चीस, छब्बीस एवं तीस मई को प्रातः ग्यारह बजे से तीन बजे के मध्य होगा और सभी छात्र छात्राएँ जो हैं अपना प्रवेश पत्र साथ में ले लेकर जाएं। यहाँ पर आप लोग रोल नंबर देख सकते हैं कि कौन से रोल नंबर वाले छात्रों को कब बुलाया गया है, किस दिन, और साथ ही साथ आप यहाँ पर दिन भी देख सकते हैं, ठीक है। और इस रोल नंबर के अकॉर्डिंग आप लोग वहाँ पर जाएंगे। जैसे कि जिसका रोल नंबर इसके और इसके बीच में होगा वह सभी छात्र चौबीस को जाएंगे और जिसका इसके और इसके बीच में होगा वह सभी छात्र तीस को जाएंगे। तो यहाँ से आप लोग अपना रोल नंबर मैच कर सकते हैं। इसमें जो पूरा डिटेल दिया गया है, आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपके कोई भी सवाल हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। तो मिलता है आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much.